अरे तु इतना पड़े लिके काई दिन तेरे दिमाग की नसफटगी फिर क्यास करेगा घर तक चोड़ी आ ना उसे लगे तुम दोनों के बीच में कंचा गोली पिलूट चल रहे दीखे नहीं भाई ऐसा तो कुछ नहीं है, भाई पर एक बात है, जी कहते हैं तु बहुत क्यूट और बहुत सीधा है, बेटा मोई लगे करवाना पड़ेगा तेरा बिया, ना तो तु भगा के ले जाएगा रिया, देख तू तो ए गोचु महाराज, तू तो यासु कदी सीधी बा पक्का बाई यही बोज़ा, तीजरी बात इसे बहुत तू बहुत सीधी यहीं तू प्रोमिस तू हमेसा खुष रही कि कि यह अब मैं दस सेगंड में गया, जो मिनिट में बात करका और जी, बोल अमित, जो अमित कहा रहे है, वह सच्छे है, सच कहा रहे है, जो सर्मा रहा सर्माय रहा है देख ले तेरे उपर ट्रस कर सकती हूं ना मैं तो कर सकती है मेरे पर ट्रस्ट फिर सर्माया फिर सर्माया कल को मेरे साथ कुछ गलत नहीं होना चाहिए देख ले मैं प्रोमिस करता हूं कुछ गलत नहीं होगा अरजी बोल अमित यार देख तू सोचती होगी अमित में बहुत है खराभी सकल से तो यह है यारामी बहुत है तू जानती नहीं है अमि मैं खाते, नाते, सोते हग लेटते सिर्फ और सिर्फ तेरे बारे में सोचता हूँ यार तू लगता तो सही है और मुझे तेरे उपर भरोसा नहीं है मेरे उपर भरोसा नहीं है अच्छा चल तू एक बात बदा तूझे पूरे कोलीज में तूझे सबसे सीधा लड़का कोन लगता है जो सच्चा है सबसे जादा तेरे दोस्त रोहित लगता है रोहित लगता है ना तू अभी तू रोहित को बुला ले यहीं पर बुला और मेरे सामने तू उससे पूछ ले मैंने अपनी जितनी भी मन की फिलिंग्स है ना तेरे लिए सब बता रखते हैं उसको अपसे पहली बात उससे तू पूछ कि जो अमित बोल रहा है वो सच है या दूसरी बात तूससे पूछ कि जो अमित कह रहा है क्या मैं उस बात पर ट्रस्ट करू या ना करू तीसरी चीज़ उससे पूछ कि कल को अमित मेरे साथ दोका तो नहीं करेगा पक्का प्रोमिस और देख लियो वो क्या जवाब देता है इतने खुशी हुई आज ना सोगार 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 ना सोगार